नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के मुख्य समाचारों की वीडियो में। जी हां दोस्तों, यहां पर आपको देखने को मिलेगी सुबह से लेकर शाम तक की सारी के सारी बड़ी खबरें मुख्य समाचार ब्रेकिंग न्यूज अपडेट के रूप में। तो दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर करें। तो दोस्तों जान लेते हैं आज की पहली बड़ी खबर। चक्रवाती तूफान यास से कई राज्यों में तबाही, पीएम नरेंद्र मोदी आज करेंगे बंगाल उड़ीसा का दौरा। जी हां दोस्तों, चक्रवाती तूफान यास पश्चिम बंगाल और उड़ीसा में तबाही मचाने के बाद झारखंड पहुंच गया है। झारखंड में मूसलाधार बारिश हो रही है, जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है। वहीं मौसम विभाग ने bihar, यूपी सहित कई राज्यों में अलर्ट जारी किया है। चक्रवाती तूफान यास से प्रभावित पश्चिम बंगाल और उड़ीसा का पीएम नरेंद्र मोदी आज दौरा करेंगे। सबसे पहले वे उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर पहुंचकर रिव्यू मीटिंग करेंगे। इसके बाद मोदी बालासोर, भद्रक और पूर्वी मेदिनीपुर का हवाई सर्वे करेंगे। इन जिलों में ही तूफान ने सबसे ज्यादा तबाही मचाई है। इसके बाद वे बंगाल में भी रिव्यू मीटिंग करेंगे। आपको बता दें दोस्तों, बंगाल और उड़ीसा में तबाही मचाने के बाद यास तूफान आगे बढ़ गया है, लेकिन यह तूफान अपने पीछे तबाही का मंजर छोड़ गया है। बंगाल और उड़ीसा में तूफान की वजह से 20 लाख से ज्यादा लोग प्रभावित हुए हैं। बारिश और घरों के टूटने की वजह से चार लोगों की मौत हो गई है। इनमें तीन उड़ीसा और एक बंगाल से हैं। इसके बाद दोस्तों रुक करते हैं अगली खबर का। पंजाब में शहरों से गांवों की ओर बढ़ा कोरोना, पुलिस की बैरिकेडिंग्स और सन्नाटे का है आलम। जी हां दोस्तों, पंजाब के गांव में इस वक्त स्थिति क्या है इसका अंदाजा चंडीगढ़ से करीब 180 किलोमीटर दूर मानसा जिले के ग्रामीण क्षेत्र के गांव खलिया कला को देखकर लगाया जा सकता है, जहां पर कभी चहलकदमी और खुशहाली से भरा रहने वाला ये गांव आज कोरोना की वजह से वीरान पड़ा है और गांव की सड़कों पर लोग दिखाई नहीं दे रहे। दरअसल इस गांव में कोरोना के चौवन एक्टिव केस हैं, जबकि करीब 12 लोगों की पिछले एक महीने में मृत्यु हो चुकी है। इसी के चलते गांव में लोग अपने घरों में बंद हैं और गलियों में सन्नाटा पसरा दिखाई देता है। वहीं गांव के बाहर पुलिस ने बैरिकेडिंग्स कर रखी है, क्योंकि ये पूरा इलाका कंटेनमेंट जोन बनाया गया है और पुलिस के जवानों के साथ ही गांव के बुजुर्गों को भी नाके पर बिठाया गया है ताकि वो पहचान कर सके कि कौन व्यक्ति इस गांव का है और कौन बाहर से आ रहा है। साथ ही अगर कोई ऐसा व्यक्ति जो कि कोरोना पॉजिटिव है और अगर वो गांव से बाहर जाता है तो उसे पहचान के लिए भी पुलिस के साथ बुजुर्गों की तैनाती की गई है। आपको बता दें दोस्तों, पंजाब में कोरोना के केस भले ही लगातार कम हो रहे हों, लेकिन राज्य के लिए चिंता की बात यह है कि ग्रामीण क्षेत्रों में कोरोना का संक्रमण लगातार जारी है और साथ ही मरने वालों का आंकड़ा भी। अगर पंजाब सरकार के आंकड़ों पर नजर डालें तो ग्रामीण क्षेत्रों में अप्रैल 2021 में पंजाब के कुल केसों में से बयालीस पॉइंट दो प्रतिशत मामले सामने आए, जबकि मई 2021 में अब तक पंजाब के कुल केसों में से 45.3 प्रतिशत मामले सामने आ चुके हैं। इसके बाद दोस्तों रुख करते हैं अगली खबर का। यूपी में सरकारी कर्मचारी अब नहीं कर सकेंगे हड़ताल, गवर्नमेंट ने लागू किया एस्मा। जी हां दोस्तों, कोरोना महामारी के बीच यूपी में सरकारी कर्मचारियों की कई यूनियनें अपनी मांग को लेकर हड़ताल की तैयारी कर रही हैं। वहीं यूपी की योगी आदित्यनाथ सरकार ने सख्त रुख अपनाते हुए प्रदेश में एस्मा कानून लागू कर दिया है। जानकारी के मुताबिक यूपी सरकार की ओर से लागू किए गए एस्मा कानून का पूरा नाम आवश्यक सेवा अनुरक्षण अधिनियम उन्नीस है। इसके साथ ही यूपी में सभी सरकारी सेवाओं में हड़ताल पर रोक लगा दी गई है। यूपी सरकार के अधीन सभी लोक सेवा प्राधिकरण निगम समेत सभी सरकारी विभागों पर यह आदेश लागू रहेगा। सूत्रों के अनुसार सरकार ने फिलहाल छह महीने के लिए एस्मा लगाया है। जरूरत पड़ने पर इसे आगे भी बढ़ाया जा सकता है। वहीं हालात ठीक होते देख इसे छह महीने से पहले वापस भी लिया जा सकता है। इस कानून के लागू हो जाने के बाद राज्य में अति आवश्यक सेवाओं में लगे कर्मचारी छुट्टी एवं हड़ताल पर नहीं जा सकेंगे। सभी अति आवश्यक कर्मचारियों को सरकार के निर्देशों का पालन करना अनिवार्य होगा। जो कर्मचारी आदेशों का उल्लंघन करेगा उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। इसके बाद दोस्तों रुक करते हैं अगली खबर का। कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी ने चलाया जिम्मेदार कौन अभियान, भारत सरकार पर दागे कई सवाल। जी हां दोस्तों, कांग्रेस महासचिव और यूपी प्रभारी प्रियंका गांधी ने जिम्मेदार कौन अभियान शुरू किया है, जिसके तहत वह सोशल मीडिया के माध्यम से लगातार सरकार से सवाल कर रही है। प्रियंका गांधी लगातार राज्य व केंद्र सरकार पर हमलावर है और ट्विटर कर जनता के मुद्दे उठा रही है। अपनी फेसबुक पोस्ट के माध्यम से उन्होंने लोगों से भी सुझाव मांगे और लिखा है कि हर एक भारतीय नागरिक की जान कीमती है, सरकार जनता के प्रति जवाबदेही है, इसलिए हर एक मुद्दे पर बेबाक सवाल पूछे जाने जरूरी हैं। उन्होंने कहा कि इस अभियान के माध्यम से कुछ तथ्य रखूंगी जिससे मौजूदा दयनीय स्थिति को आप समझ सकेंगे। मैं जनता की तरफ से सरकार से सवाल पूछूंगी। प्रियंका गांधी के मुताबिक सवाल पूछे जाने इसलिए भी जरूरी है ताकि आगे की तैयारियों को लेकर सरकार देश के नागरिकों के सामने पारदर्शिता के साथ पूरा खाका रखे। इसलिए ये पूछना पड़ेगा कि जिम्मेदार कौन है। प्रियंका गांधी ने कहा कि जिस समय लोग बेड, ऑक्सीजन, दवाइयों के लिए संघर्ष कर रहे थे, उस वक्त लोगों को विश्वास था कि इससे निपटने के लिए उनकी सरकार ने तैयारियां कर रखी है, लेकिन सरकार पूरी तरह मुखदर्शक मोड में चली गई। इसके बाद दोस्तों जान लेते हैं अगली खबर। gst काउंसिल की अहम बैठक आज, कोविड वैक्सीन पर लगने वाले टैक्स की दर पर होगी चर्चा। जी हां दोस्तों, gst परिषद की आज अहम बैठक होने वाली है। इस बैठक में कोविड के उपचार में इस्तेमाल होने वाली दवाइयों, वैक्सीन और अन्य चिकित्सा उपकरणों पर टैक्स की दर में कमी पर विचार हो सकता है। साथ ही राज्यों को दी जाने वाली क्षतिपूर्ति राशि में शॉर्टफॉल को पूरा करने के उपायों पर चर्चा हो सकती है। सूत्रों ने बताया कि gst काउंसिल की बैठक से पूर्व राजस्थान, पंजाब, छत्तीसगढ़ समेत आठ गैर भाजपा शासित राज्यों के वित्त मंत्रियों ने कोविड से जुड़ी आवश्यक वस्तुओं पर टैक्स की दर को शून्य फ़ीसदी करने का दबाव डालने की तैयारी में है। gst परिषद की यह महत्वपूर्ण बैठक पिछले आठ महीनों में पहली बार हो रही है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण इस परिषद की अध्यक्ष हैं। इस परिषद में सभी राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों के प्रतिनिधि शामिल हैं। इसके बाद दोस्तों रुक करते हैं अगली खबर का। तेज़ी से बढ़ रही है बेरोजगारी, सरकारी नौकरियाँ घटी, केंद्र राज्य की भर्तियाँ आई तीन साल के निचले स्तर पर। जी हाँ दोस्तों, कोरोना संकट का अर्थव्यवस्था पर असर साफ़ दिखने लगा है। इसे सरकारी नौकरियों में आई कमी के तौर पर भी देखा जा सकता है। वित्त वर्ष 2020-21 में केंद्र और अलग अलग राज्यों द्वारा दी जाने वाली भर्तियाँ तीन साल के सबसे निचले स्तर पर आ गई है। एक रिपोर्ट के मुताबिक अगर केंद्र सरकार की ओर से की जाने वाली भर्तियों की बात की जाए तो 2020-21 में इसमें 27 प्रतिशत की कमी आई है। वहीं राज्य सरकार की भर्तियों में इस दौरान 21 प्रतिशत की कमी आई है। वित्त वर्ष 2020-21 के दौरान केंद्र सरकार ने सिर्फ़ सत्तासी लोगों को नौकरी दी, जबकि 2019-20 में केंद्र सरकार ने एक लाख उन्नीस हज़ार नौकरियाँ दी थी। इसी तरह राज्य सरकारों ने इस दौरान तीन लाख नवासी हज़ार बावन भर्तियाँ की, जो संख्या में 2019-20 में की गई भर्तियों से एक लाख सात हज़ार कम है। यह सरकारी भर्तियों का पिछले तीन साल का सबसे निचला स्तर है। इसके बाद दोस्तों जान लेते हैं अगली खबर। झारखंड सरकार का बड़ा फैसला, प्रमोट होंगे नौवीं से ग्यारहवीं तक के छात्र। जी हाँ दोस्तों, झारखंड सरकार ने नौवीं से कक्षा ग्यारहवीं तक के छात्रों को बिना परीक्षा के अगले परीक्षाओं में प्रमोट करने का निर्णय लिया है। राष्ट्र में चल रही कोविड स्थिति को ध्यान में रखते हुए राज्य सरकार ने शैक्षणिक वर्ष दो हज़ार बीस इक्कीस के लिए उपायों के रूप में आंतरिक मूल्यांकन के आधार पर छात्रों को बढ़ावा देने का निर्णय लिया है। झारखंड सरकार द्वारा जारी एक आधिकारिक बयान में कहा गया है कि कक्षा नौवीं से ग्यारहवीं के छात्रों के लिए शैक्षणिक वर्ष 31 मार्च को समाप्त हो गया, लेकिन नई कक्षाएँ शुरू नहीं हो सकी क्योंकि परीक्षाएँ रोक दी गई थी। ऐसे में कक्षा नौवीं से ग्यारहवीं तक के छात्र जिन्हें अब अगली कक्षाओं में प्रमोट किया गया है, वह अब अपनी कक्षाएँ ऑनलाइन जारी रख सकेंगे। इसी के साथ कहा गया है कि फिलहाल अभी स्कूल खुलने की कोई संभावना नहीं है। बोर्ड ने पहले ही कक्षा आठ तक के छात्रों को उनकी अगली कक्षाओं में प्रमोट कर दिया था। इसके बाद दोस्तों रुक करते हैं अगली खबर का। केंद्र सरकार ने ट्विटर के बयान की की निंदा, कहा कंपनी कर रही है अपनी शर्तों को थोपने की कोशिश। जी हां दोस्तों, माइक्रो ब्लॉगिंग वेबसाइट ट्विटर के बयान पर केंद्र सरकार ने कड़ी प्रतिक्रिया दी है। स्वदेशी को ऐप पर बयान जारी कर इलेक्ट्रॉनिक और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय ने ट्विटर पर तीखा हमला बोला है। सरकार ने अपने बयान में तल्ख लहजे में कहा है कि ट्विटर का यह बयान दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र पर अपनी शर्तें थोपने की कोशिश है।
अपने कार्यों और जानबूझकर अवहेलना के माध्यम से भारत की कानूनी प्रणाली को ट्विटर कमजोर करना चाहता है। सरकार ने आश्वासन दिया है कि ट्विटर सहित सोशल मीडिया कंपनियों के प्रतिनिधि भारत में हमेशा सुरक्षित हैं और रहेंगे। उनकी व्यक्तिगत सुरक्षा के लिए कोई खतरा नहीं है। सरकार ने ट्विटर के बयान की निराधार, झूठा और भारत को बदनाम करने की कोशिश के रूप में निंदा की है और इसके जरिए ट्विटर ने अपनी मूर्खता को छुपाया है। ट्विटर को देश के कानून का पालन करने की जरूरत है। केंद्र सरकार ने साफ कहा है कि कानून बनाना और नीतियों को लागू करना पूरी तरह से एक संप्रभु सरकार का काम है और ट्विटर सिर्फ एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है, उसका इसमें कोई दखल नहीं होना चाहिए कि आखिर भारत का कानूनी फ्रेमवर्क क्या होना चाहिए। इसके बाद दोस्तों जान लेते हैं अगली खबर। लेकिन दोस्तों अगली खबर जानने से पहले आप लोगों से गुजारिश है कि इस वीडियो में दिखाई गई खबरें अगर आपको पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों जान लेते हैं अगली खबर। रिलायंस ने शुरू किया निजी क्षेत्र में सबसे बड़ा फ्री वैक्सीनेशन अभियान। 880 शहरों में लाखों लोगों को मुफ्त में लगेगी वैक्सीन। जी हां दोस्तों, देश भर में कोरोना संक्रमण की रोकथाम के लिए वैक्सीनेशन अभियान को तेज कर दिया गया है। एक मई से शुरू वैक्सीनेशन के चौथे चरण में 18 साल से अधिक उम्र के लोगों को वैक्सीन लगाई जा रही है। वहीं रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड ने देश को कोरोना मुक्त बनाने के लिए सबसे बड़े टीकाकरण अभियान की शुरुआत की है। इसके तहत कंपनी ने अपनी सभी कर्मचारियों, सहयोगियों, भागीदारियों और उनके परिवार के सदस्यों का टीकाकरण करने के लिए एक विस्तृत योजना तैयार की है। कंपनी के इस कदम से राज्य को टीकाकरण अभियान में काफी मदद मिलेगी। रिलायंस इंडस्ट्रीज की इस योजना के तहत 880 शहरों में 13 लाख से अधिक लोगों को वैक्सीन लगाई जाएगी। इस योजना में परिवार के सभी सदस्य मतलब पति पत्नी, माता पिता, दादा दादी, सास ससुर, पात्र बच्चे और भाई बहन को शामिल किया गया है। कंपनी का यह अभियान केवल वर्तमान कर्मचारियों तक ही सीमित नहीं है, बल्कि इस रिलायंस से सेवानिवृत्त कर्मचारियों और उनके परिवार के सदस्यों के लिए भी इस टीकाकरण का विस्तार किया गया है। सभी पात्र कर्मचारी और उसके परिवार के सदस्यों को कोविन ऐप पर रजिस्ट्रेशन करवाना होगा, जिसके बाद वे अपने चुने हुए स्थान के लिए रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड के online health care platform Jio health hub पर स्लॉट बुक कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों रुक करते हैं अगली खबर का। दूसरी एजेंसियों से भी भरवा सकेंगे सिलेंडर, सरकार लाने वाली है नया नियम। जी हां दोस्तों, एलपीजी सिलेंडर की बुकिंग को लेकर जल्द ही नया नियम आ सकता है। अब आपको सिर्फ अपनी ही गैस एजेंसियों से गैस बुक कराने की जरूरत नहीं होगी, बल्कि आप दूसरी गैस एजेंसी से भी बुक कर सकेंगे। पिछले साल 1 नवंबर 2020 से कुछ बदलाव लागू हुए हैं, जिसमें गैस सिलेंडर की बुकिंग को ओटीपी बेस्ड किया गया था, जिससे बुकिंग सिस्टम ज्यादा सुरक्षित और बेहतर हो सके।
अब एक बार फिर एलपीजी बुकिंग और डिलीवरी सिस्टम को ज़्यादा आसान बनाने की तैयारी हो रही है। सरकार और तेल कंपनियां इस बात पर विचार कर रही हैं कि कंज्यूमर के लिए एलपीजी गैस बुकिंग और रिफिलिंग की पूरी प्रक्रिया को आसान और तेज किया जाए। सूत्रों के हवाले से खबर है कि पिछले साल जब एलपीजी के नए नियमों पर चर्चा हो रही थी, तब इस बात पर भी विचार किया गया था कि एलपीजी रिफिल के लिए कंज्यूमर सिर्फ अपनी ही गैस एजेंसी पर निर्भर ना रहे, उसके करीब जो भी दूसरी गैस एजेंसी हो उससे वो अपना एलपीजी सिलेंडर रिफिल करवा ले। सरकार और तेल कंपनियां इसके लिए एक इंटीग्रेटेड प्लेटफॉर्म तैयार करेगी। इसके बाद दोस्तों जानते हैं अगली खबर। ब्रिटेन से फ्रांस आ रहे लोगों के लिए अनिवार्य किया गया क्वारंटाइन। जी हां दोस्तों, कोरोना वायरस संक्रमण से निपटने और उसके प्रसार को फैलने से रोकने के लिए लगभग सभी देश प्रभावी कदम उठा रहे हैं। इसी बीच फ्रांस ने भी बड़ा फैसला लेते हुए ब्रिटेन से वहां आने वाले सभी लोगों को अनिवार्य क्वारंटाइन में रहने का आदेश जारी किया है। फ्रांस ने यह कदम भारत में पाए गए कोरोना वायरस के वेरिएंट को रोकने की दिशा में उठाया है। सरकारी प्रवक्ता गेब्रियन एटल ने बुधवार को कहा कि फ्रांस की ओर से उठाया गया यह कदम बिल्कुल जर्मनी की तरह है, जैसा कि उसने ब्रिटेन से आने वाले लोगों के लिए उठाया है। ऐसे में ब्रिटेन से फ्रांस आने वाले सभी लोगों को अनिवार्य रूप से क्वारंटाइन में रहना होगा। हालांकि सरकारी प्रवक्ता ने यह नहीं बताया कि यह क्वारंटाइन वाला नियम कब से लागू होगा। उनका कहना है कि जल्दी इस संबंध में सूचना साझा की जाएगी। इसके बाद दोस्तों जान लेते हैं अगली खबर। कोविड 19 से जंग के लिए भारत समेत पांच देशों में तैयार हो रही है नाक से दी जाने वाली कोरोना वैक्सीन। जी हां दोस्तों, देश कोरोना वायरस की दूसरी लहर से जूझ रहा है और नए मामलों के साथ मौत के आंकड़े में उतार चढ़ाव जारी है। इस बीच कोरोना वैक्सीन को महामारी के खिलाफ सबसे बड़ा हथियार माना जा रहा है। भारत में इस समय तीन वैक्सीन कोवैक्सीन, कोविशील्ड और स्पुतनिक वी दी जा रही है। हालांकि इस बीच नाक से दी जाने वाली वैक्सीन पर भी काम चल रहा है। कोरोना वायरस महामारी के खिलाफ लड़ाई के लिए भारत समेत पांच देश में नाक से दी जाने वाली कोरोना वैक्सीन का क्लिनिकल ट्रायल चल रहा है। नीति आयोग के सदस्य वी के पाल का कहना है कि भारत बायोटेक अपनी नेजल वैक्सीन के 10 करोड़ डोज इस साल दिसंबर तक ला सकती है। इसके बाद दोस्तों जान लेते हैं आज के मौसम अपडेट्स। तो दोस्तों अगले 24 घंटों के दौरान आंतरिक उड़ीसा, झारखंड, उत्तरी छत्तीसगढ़ के कुछ हिस्सों और bihar के कुछ हिस्सों में मध्यम से भारी बारिश और गरज के साथ बौछारें पड़ सकती हैं। वहीं पश्चिम बंगाल, पूर्वी उत्तर प्रदेश, सिक्किम, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह और केरल में हल्की से मध्यम बारिश के साथ साथ कुछ स्थानों पर भारी बारिश भी हो सकती है। वहीं उत्तर पूर्वी भारत, लक्षद्वीप और मध्य उत्तर प्रदेश के कुछ हिस्सों में हल्की से मध्यम बारिश के साथ साथ एक दो स्थानों पर तेज बारिश होने की संभावना है। इसके अलावा दोस्तों आंध्र प्रदेश, दक्षिण पश्चिमी मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र के कुछ हिस्सों में हल्की बारिश के साथ साथ एक दो स्थानों पर मध्यम बारिश हो सकती है। वहीं पश्चिमी हिमालय पर चुटपुट हल्की बारिश होने की संभावना है। इसके बाद दोस्तों जानते हैं आज के पेट्रोल और डीजल के दाम। तो दोस्तों इस समय पेट्रोल डीजल के दाम रिकॉर्ड हाई पर पहुंच गए हैं। देश के कई शहरों में पेट्रोल सौ रुपए प्रति लीटर के पार पहुंच गया है। आपको बता दें दोस्तों, इस महीने कई किस्तों में फ्यूल के प्राइस बढ़ाए गए हैं। चुनाव के बाद ठहर ठहर कर पंद्रह दिनों में ही पेट्रोल तीन पॉइंट तैंतीस पैसे प्रति लीटर महंगा हो गया है। वहीं डीजल तीन पॉइंट पिचासी रुपये प्रति लीटर महंगा हुआ है। राजस्थान के श्री गंगानगर में इस समय पेट्रोल एक सौ चार पॉइंट सड़सठ रुपये प्रति लीटर पर बिक रहा है। सरकारी तेल कंपनियों ने आज पेट्रोल के दामों में 24 पैसे और डीजल की कीमत में 29 पैसे प्रति लीटर की बढ़ोतरी की है, जिससे देश की राजधानी दिल्ली में एक लीटर पेट्रोल का भाव तिरानवे रुपये अड़सठ पैसे, वहीं एक लीटर डीजल का भाव चौरासी रुपये इकसठ पैसे प्रति लीटर पर पहुंच गया है। इसके बाद दोस्तों जान लेते हैं आज के सोने और चांदी के भाव। तो दोस्तों सोने एवं चांदी की कीमतों में आज गिरावट का रुख देखने को मिला। एचडीएफसी सिक्योरिटीज के मुताबिक दिल्ली में सोने के रेट में तीन सौ उन्नीस रुपये प्रति 10 ग्राम की टूट देखने को मिली। इससे शहर में सोने का दाम अड़तालीस हजार दो सौ तेईस रुपये प्रति 10 ग्राम पर रह गया, जबकि पिछले सत्र में सोने का दाम अड़तालीस हजार पाँच सौ बयालीस रुपये प्रति 10 ग्राम था। वहीं बात करें दोस्तों चांदी की, तो आज चांदी की कीमतों में बारह सौ सत्तासी रुपये प्रति किलोग्राम की भारी गिरावट देखने को मिली। इससे दिल्ली में चांदी का भाव गिरकर सत्तर हजार छह सौ सैंतीस रुपये प्रति किलोग्राम पर रह गया, जो कि पिछले कारोबारी सत्र में इकहत्तर हजार नौ सौ चौबीस रुपये प्रति किलोग्राम था। इसके बाद दोस्तों जान लेते हैं अगली खबर। कोरोना वायरस कहां से निकला? जो बाइडेन ने अपनी खुफिया एजेंसियों को 90 दिनों में रिपोर्ट सौंपने को कहा। जी हां दोस्तों, अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने देश की खुफिया एजेंसियों से घातक कोविड 19 वैश्विक महामारी के उद्भव का पता लगाने के अपने प्रयासों को और अधिक तेज करने तथा 90 दिनों के भीतर इस पर उन्हें रिपोर्ट सौंपने को कहा है। चीन में एक जैविक प्रयोगशाला में से वायरस की उत्पत्ति होने को लेकर बढ़ते विवाद के बीच बाइडेन ने यह निर्देश दिया है। कोविड 19 का पहली बार 2019 के अंतिम महीनों में चीन के मध्य में स्थित शहर वुहान में पता चला था। विश्व भर में वायरस की पहुंच की पुष्टि होने के बाद से संक्रमण के 16.8 करोड़ मामलों की दुनिया भर में पुष्टि हुई और कम से कम 35 लाख लोगों की मौत हुई है। यह घोषणा ऐसे वक्त में की गई है जब अमेरिका की एक खुफिया रिपोर्ट में पाया गया है कि चीन के वुहान विषाणु विज्ञान संस्थान में एक अनुसंधानकर्ता नवंबर 2019 में बीमार पड़ गए थे और उन्हें अस्पताल में भर्ती कराना पड़ा था। इस नए ब्यौरे से बाइडेन प्रशासन पर घातक वायरस की उत्पत्ति को लेकर विस्तृत जांच का आदेश देने का नए सिरे से दबाव बना है। इसके बाद दोस्तों रुक करते हैं अगली खबर का। कोरोना के बीच हेल्थ insuranse को लेकर बड़ी टेंशन टली, प्रीमियम पर सरकार ने लिया बड़ा फैसला। जी हां दोस्तों, कोरोना महामारी के बीच अच्छी खबर है। सूत्रों के हवाले से मिली खबर के मुताबिक इस साल आपकी हेल्थ insuranse पॉलिसी का प्रीमियम नहीं बढ़ेगा। insuranse रेगुलेटरी आईआरडीएआई ने जनरल insuranse कंपनियों को सख्त निर्देश दिए हैं कि महामारी की वजह से इस साल बीमा कंपनियां प्रीमियम नहीं बढ़ाएंगी, जिसका मतलब यह है कि इस साल अगर आपकी पॉलिसी का रिन्यूअल है या आप नई पॉलिसी खरीदना चाहते हैं तो आप पर ज़्यादा प्रीमियम का बोझ नहीं पड़ेगा। हालांकि कोरोना महामारी की वजह से हेल्थ insuranse क्लेम में जबरदस्त बढ़ोतरी हुई है और कंपनियों पर प्रीमियम बढ़ाने का भी दबाव है, लेकिन सूत्रों का कहना है कि केंद्र सरकार और आईआरडीए ने प्रीमियम बढ़ाने से साफ इनकार कर दिया है और बीमा कंपनियों से कहा है कि वो दूसरे सेक्टर्स की तरह नुकसान उठाए या फिर अपने मुनाफे वाले सेगमेंट से हेल्थ insuranse घाटे की भरपाई करे। तो यह थी दोस्तों आज की सभी महत्वपूर्ण बड़ी खबरें। और दोस्तों अब बारी आती है आज के माइंड क्विज क्वेश्चन की, जिसका जवाब देकर बन सकते हैं आप एक शानदार उपहार के विजेता। तो दोस्तों आज का सवाल है, प्रसिद्ध अजंता अलोरा की गुफाएं किस राज्य में स्थित है? जी हाँ दोस्तों, अगर आपको इस सवाल का जवाब आता है तो तुरंत कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन भी दबा लें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।